जी अस्सलाम वालेकुम, welcome to Pakistan stocknetis। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। <clears throat> यार गुज़िश्ता चंद चंद दिन क्या बल्कि एक हफ़्ता भी हो गया तकरीबन कि वीडियो जो है वो अपलोड नहीं की जा सकी। आ, कुछ सेहत के मामलात थे, अभी भी तकरीबन कोई सौ फ़ीसद जो है वो ये नहीं कहा जा सकता कि मामला दुरुस्त हैं, लेकिन बहुत बेहतर है। जब बहुत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है तो इसका मतलब यह है कि बहुत बेहतर है। तो बस उसकी वजह से जो है वो आ, वीडियो अपलोड नहीं हो सकी। आ, ना सिर्फ कि वीडियो अपलोड नहीं हुई बल्कि इसके साथ मार्केट की जो एक्टिविटीज़ हैं, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, उससे भी जो है वो काफ़ी ला इल्म रहा मैं। आ, प्रोग्राम तो यही था कि क्रिसमस के बाद जो है वो यहाँ से भागने की तैयारी की जाएगी, आ, लेकिन डेंगी ने पकड़ लिया <laughs> डेंगी हो गया। तो बहरहाल बड़ा अजीब सा बुखार है यार, ज़िंदगी में पहली बार ही हुआ है। तो लेकिन आप तमाम दोस्तों का, जिन्होंने पूछा जिन्होंने नहीं पूछा, सबका बहुत शुक्रिया। आ, अब उम्मीद ये की जा सकती है कि इंशाअल्लाह चाहे मामला थोड़ा सा शॉर्ट ही रहें, लेकिन कोशिश ये की जाएगी कि ये राब्ता जो है ये ना टूटे। चलते हैं जी और देखते हैं कि मार्केट की क्या सूरत हाल रही। आज जो है वो मार्केट ने 200 पॉइंट्स डाले हैं और मार्केट छियालीस हज़ार के करीब करीब जो है वो परवाज़ करने की कोशिश कर रही है। यार ये रही सही कसर जो है ना मार्केट की, बेसिकली ये <clears throat> मैं आज काफ़ी दिनों के बाद थोड़ा सा गौर कर रहा था मार्केट के वॉल्यूम्स के ऊपर। मार्केट का जो है ना वो वॉल्यूम लगने के को दिल नहीं कर रहा, और कुछ जो कसर है वो सॉफ्टवेयर ने निकाल दी कि सॉफ्टवेयर देखें दुनिया में बस हम ही रह गए हैं ना बस सारी दुनिया के तजर्बात का बोझ उठाने के लिए। हमारा मुल्क क्या है, हमारी ये तो तजर्बा गाह बन गया ना, जिसका दिल चाहता है जो मुंह उठा के तो आके कोई ना कोई काम करना शुरू कर देता है। सॉफ्टवेयर उठा के ले आए, किसी बंदे को उठा के बिठा दिया। तो जब ये चीज़ें जो है ना, ये तजर्बा तजर्बात जो होते हैं ना बेसिकली, ये फिर कौमों की ज़िंदगी में बहुत बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती है इनकी। भाई आपने इतना महंगा सॉफ्टवेयर ख़रीदा है, उसको कुछ दो चार दिन कुछ कुछ टेस्टिंग तो मारो। उठा के डायरेक्ट आपने इसको ट्रेडिंग में फेंक दिया, फिर उसके बाद जो है वो जब मार्केट थोड़ी सी ऊपर गई है तो फिर मार्केट बंद करनी पड़ी, दो पता नहीं कितनी देर के लिए बंद हुई। अगर कुछ ऊपर नीचे हो जाए तो माजरत, मुझे इसके बारे में कोई ख़ास इल्म नहीं है, लेकिन बहरहाल मैं थोड़ा इन टच था। <coughs> देखिए ये इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है ना, वो अंधों की तरह अंधों की तरह काम हो रहा है। माजरत के साथ वो क्या कहते हैं कि जी ये कुछ पार्लिमानी अल्फाज नहीं है, तो ठीक है, नहीं है तो ना सही यार, <laughs> हमारा कौन सा पार्लिमानी प्रोग्राम है। तो ये अंधों की तरह काम हो रहे हैं और कुछ लोगों को चाहिए कि वो अपनी अना का जो जो क्या कहते हैं, अना के पहाड़ से ज़रा नीचे उतरें और ज़रा आंखें खोल के देखें कि क्या तकलीफ़ है, क्या प्रॉब्लम क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या मसले मसाइल हैं, उनको एड्रेस किया जाए, ठीक है ना। और कुछ थोड़ा सा अपने गिरेबान में भी झांकने की कोशिश की जाए कि देखिए मुल्क और इकॉनमीज़ जो है वो इस तरह से नहीं चला करती जिस तरह के चलाने की कोशिश की जा रही है। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि सऊदी अरब के हवाले से चूँकि देखिए हमारा पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं है, लेकिन चूंकि इन चीज़ों का ताल्लुक स्टॉक मार्केट के साथ है, इसलिए सर हम तो बोलेंगे ना थोड़ा बहुत इसके ऊपर। सऊदी अरब के हवाले से जो मामला चल रहे हैं कि जी वो तीन अरब डॉलर की फिर कोई मुबारकबादें मौसूल की हो रही हैं। अब इसके दो इम्पैक्ट जो है वो निकलते हैं। एक चीज़ तो ये है कि सऊदी अरब की तरफ तरला मिन्नत करने का जो प्रोग्राम है, मिन्नत समाजत करने का जो प्रोग्राम है, उससे एक चीज़ तो ये साबित होती है कि आईएमएफ की तरफ से इनको कुछ नहीं मिलना, शायद इसलिए ये उस तरफ गए हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि ये सब वक्ती ढकोसले हैं, इसका इकॉनमी के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा, ठीक है। उधार का तेल मिल जाए या कुछ भी मिल जाए, वो जब हम छोटे थे ना तो वो एक वो क्या कहते हैं, एक शेर हुआ करता था, कर्ज की पीते थे मैं और कहते थे कि हाँ रंग लाएगी फाका मस्ती एक दिन। माजरत यार कुछ थोड़ा सा अगर भूल गया हो तो कहने का मतलब ये है कि ये हालात जो है मुझे बहरहाल किसी भी हवाले से आ, कुछ बेहतर नहीं लग रहे। और गुज़िश्ता चंद दिन पहले भी मैंने आपसे ये गुजारिश की थी कि मेरा ख्याल है कि दिसंबर पूरा करना शायद इस गवर्नमेंट के लिए बहुत मुश्किल होगा, आ, क्योंकि अगर कोई बंदा बिल्कुल ही वो क्या कहते हैं कि ढीठ हो जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन बहरहाल मुल्क के हालात जो हैं वो इकनॉमिकली, हमारा ताल्लुक चूँकि इकोनॉमी के साथ है, स्टॉक मार्केट के साथ है, इसलिए हम इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे कि हालात बहुत ख़राब हैं। डॉलर की जो है वो बिल्कुल रुकने का नाम नहीं ले रहा और स्टेट बैंक के जो गवर्नर साहब हैं वो भी मुझे तो लगता है रेड़ी लगाने वाला बंदा था जिसको इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ गवर्नर लगा दिया। तो बहरहाल <clears throat> कहने का मतलब ये है कि हालात इतने अच्छे नहीं हैं। अब ऐसी सूरत हाल में स्टॉक मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने क्या करना है या हमारी जो स्ट्रेटजी है वो क्या है, हमारी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा कैश पर रहा जाए। आगे आप लोग खुद समझदार हैं। अब काफ़ी तकरीर हो गई, अगली पिछली <laughs> काफ़ी चीज़ें बराबर हो गई, कुछ गैर पार्लिमानी अल्फाज भी अदा हो गए, होने दें। चलते हैं आगे, आ, चलते हैं जी। और आज एक ही हिस्सा होगा इसलिए ज़रा गुजारा कीजिएगा। सर्किट ब्रेकर की देखते हैं क्या पोजीशन रही। <clears throat> मेरा ख्याल था क्रिसमस के बाद जाएंगे, लेकिन मुझे लगता है क्रिसमस से पहले ही मुझे भागना पड़ेगा यहाँ से। आ, अपर कैप्स की सूरत हाल देखें तो तेरह कंपनीज अपर कैप हैं। प्रीमा हुआ अपर कैप, इसको कंसीडर किया जा सकता है। मैरियट का राइट एक बार फिर हुआ, अच्छी बात है। एफ सी सी एल भी हुआ, ये भी अच्छी बात है। डंडोत सीमेंट भी हुआ, लेकिन उसमें कुछ ख़ास नहीं है। फैक्टो शेक्टो में भी कोई वॉल्यूम इतना अच्छा नहीं था। आज पूरी मार्केट में मुझे तो भाई वॉल्यूम कुछ समझ में नहीं आया। मैं काफ़ी देर जो है वो मैं मार्केट देखता रहा हूँ। मार्केट जो के अंदर जो वॉल्यूम है ना सर, वो ड्राई है। लोअर की बात करें तो लोअर के अंदर कुछ नहीं है। आ, जो हालात चल रहे हैं <laughs> उनमें मेरा ख्याल है जितना वॉल्यूम लग रहा है शायद ये भी <laughs> गनीमत ही समझा जाए। आगे चलते हैं और ग्राफिकल व्यू का जायजा लेते हैं कि ग्राफिकल व्यू क्या कह रहा है। टेक्नोलॉजी सेक्टर पहले नंबर पर, सीमेंट सेक्टर के अंदर वॉल्यूम्स देखते हैं, समरी की तरफ जाएंगे तो टॉप टेन सिंबल्स की बात करें, देखें ये जो मैरियट का राइट है ना, अगर आप इसको इग्नोर कर दें, ठीक है, अगर आप इसको इग्नोर करें, बल्कि करना चाहिए, तो हम नेटवर्क के अंदर 20 मिलियन का वॉल्यूम लगा है। बाकी अगर आप सब के अंदर एक जायजा लें तो 10 मिलियन से ऊपर का वॉल्यूम नहीं है। तो ये वॉल्यूम जो है, देखें पाकिस्तान में ठीक है 400 साढ़े चार सौ कंपनीज हैं, ज़्यादा कंपनीज नहीं है, लेकिन एक अच्छी खासी बड़ी इकॉनमी है, उसके अंदर इतने से वॉल्यूम के साथ क्या बनेगा, ये तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। तो ड्राई होता हुआ वॉल्यूम जो, वो एक अलग बात है कि मार्केट जो है वो अपवर्ड मूवमेंट में है। मार्केट का ट्रेंड इस वक्त अगर आप मुझसे पूछेंगे तो वो पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है, लेकिन वॉल्यूम नहीं है। वॉल्यूम होना बहुत ज़रूरी है। सिंबल पोजीशन को देखें तो आज 57 एडवांस के अंदर है और डिक्लाइन के अंदर 35 परसेंट है, लेकिन चलें मामलात बहरहाल बहुत बेहतर हैं। सिर्फ मैं एडवांस के हवाले से बात कर रहा हूँ, वॉल्यूम के हवाले से बात नहीं कर रहा। आगे चलते हैं जी और देखते हैं कि समरी क्या कहती है। समरी को देखें तो 167 और 166, 50-50 की बात हो रही है यहाँ पर। 50 परसेंट ऊपर है, 50 परसेंट नीचे है।
दोनों भाई गंधारे अभी भी मार खाने की जर्द में हैं, कोई बात नहीं, चलने दें इनको थोड़ा सा। आ, साजगार एक्स बोनस हुआ, मिलत ट्रैक्टर भी एक्स बोनस हुआ। होंडा एटलस कार में तीन रुपए का इजाफा है और पाक सुजुकी के अंदर चार रुपए का इजाफा है। देखिए इस वक्त अगर आप देखें, अगर मुझे टाइम मिला और सेहत ने थोड़ी सी इजाज़त दी तो शायद यहाँ पर अभी इतना एक्सप्लेन ना किया जा सके, तो मैं होंडा एटलस कार और जो पाक सुजुकी है इसका कंपैरिजन एक बनाना चाहूँगा, क्योंकि इस वक्त दोनों की जो प्राइस है वो तकरीबन सेम है, 228, 210, 212 इसके गिर्द जो है वो दोनों शेयर्स घूम रहे हैं। तो हमें यहाँ पर ये जायज़ा लेना होगा कि कौन सा शेयर ऐसा है कि जिस जो अच्छा है, तो इसके ऊपर इंशाल्लाह कंपैरिजन बनाने की कोशिश करेंगे। आगे चलते हैं जी, ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें तो एटलस में से फिर निकले हैं पाँच रुपये और एक्साइड के अंदर बहरहाल दो रुपये का इजाफा रहा। अब देखें ना, वॉल्यूम देखें तो कुछ समझ नहीं लग रही कि हालात किस तरफ जाने के मूड में हैं। केबल एंड इलेक्ट्रिकल गुड्स की बात करें, वेव्स के अंदर उनतीस पैसे का इजाफा है, <clears throat> पेल के अंदर सिर्फ इकतीस पैसे का इजाफा है। पाकिस्तान केबल के अंदर बहरहाल वॉल्यूम भी अच्छा है और <clears throat> डेढ़ सौ रुपये का शेयर है यार, इतने अगर अस्सी हज़ार का नब्बे हज़ार का अगर वॉल्यूम लग जाए तो एक अच्छा वॉल्यूम होता है। <clears throat> आगे चलते हैं जी, सीमेंट सेक्टर की बात करें, सीमेंट सेक्टर में बहरहाल कुछ हालात थोड़े बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। फौजी सीमेंट को तो खैर अपर कैप हुआ आज, दीवान सीमेंट में पंद्रह पैसे का इजाफा है, चेराट के अंदर चार रुपये का और डीजी खान के अंदर एक रुपये सोलह पैसे का। देखिए डीजी खान जो है ये एक अच्छा शेयर है, ना सिर्फ कि शेयर अच्छा है बल्कि कंपनी भी अच्छी है और देते दिलाते भी हैं, इसलिए माजरत के साथ माफ माफ़ कीजिएगा, इसलिए अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐसे शेयर्स को अगर ठीक है 120-25 रुपए से गिरा हुआ शेयर है, काफ़ी लोगों का इसमें लॉस भी था, लेकिन आपको याद होगा कि मैंने एक गुजारिश की थी कि अब मार्केट के अंदर थोड़ी बेहतरी आई है, तो ये ना हो कि एक एक रुपया लेके तो आप पोजीशनें काटते फिरे, थोड़ा सा सुकून कीजिएगा। केमिकल सेक्टर की बात करें तो बर्जर शर्जर ऊपर हैं, ठीक है। बाइफो में दो रुपये का इजाफा है, डेस्कॉन ऑक्सीकेम फिर नीचे है, ईपीसीएल ठीक है, कोई मसला नहीं है इसका। आगे चलें जी, हम्म, बैंक्स, एलाइड बैंक जो है वो अस्सी रुपये पे खड़ा है, चलें खड़ा रहने दे इसको। बीओपी के अंदर वॉल्यूम अच्छा लग रहा है और मेरा ख्याल है कि शायद अब इसको नौ रुपये क्रॉस कर जाना चाहिए। तो चलें ठीक है, जिनके पास है वो इंतज़ार फरमाइए। उसके बाद है जी यूबीएल एक सौ बयालीस <clears throat> अच्छा है, बहुत अच्छा है बल्कि, लेकिन इस जगह पर एक बात याद रखिएगा, मैं चंद शेयर्स के हवाले से बताता चलूं, फिर ना कहिएगा कि हमें खबर नहीं हुई। एच बी एल देख लें, उसके साथ यू बी एल देख लें, ठीक है। इस तरह के जो चंद शेयर्स हैं, इस ये उड़ते तीर हैं, इस वक्त इसको बगल में लेने की ज़रूरत नहीं है, आगे आप लोग खुद समझदार हैं। इंजीनियरिंग सेक्टर की बात करें, अब ये देखें ना, ये तो हाल है सॉफ्टवेयर का, कुछ समझ नहीं लग रही कि कौन सी चीज़ कहाँ गई, कैसे गई, ऊपर हुई कि नीचे हुई, <clears throat> कोई समझ नहीं आ रही। इसलिए ये काफ़ी सारे मामला जो है ना वो गुड मुड हुए हुए हैं, तो इसलिए अब गुजारा ही करें। हमारी तरफ से अगर कोई बात हो जाती है तो यार हम तो वही चीज़ बोलेंगे ना जो स्क्रीन पे नज़र आ रही है, इसलिए कुछ ऊपर नीचे हो जाए तो ज़रा थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा। स्टील सेक्टर के हालात बहरहाल उतनी तेज़ी से नहीं बदले जितनी तेज़ी से सीमेंट सेक्टर के हालात बेहतर हुए हैं। लेकिन इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि might be the next one is steel sector, ठीक है। इसलिए जिसके पास है वो सुकून फरमाए। आगे चलते हैं जी फर्टिलाइज़र सेक्टर में फौजी फर्टिलाइज़र बिन कासम नीचे, फौजी फर्टिलाइज़र बजाते खुद किधर है यार, हाँ ये है, ये एंग्रो फर्टिलाइज़र है, एंग्रो कारपोरेशन है, आरफ हबीब है, फौजी फर्टिलाइज़र मुझे कहीं नज़र ही नहीं आ रहा यार, कहीं मेरी नज़र तो नहीं ख़राब हो गई, एक मिनट यार। आ, एक तो फौजी फर्टिलाइज़र बिन कासम हो गया, फातिमा फर्टिलाइज़र हो गया, एंग्रो फर्टिलाइज़र हो गया, एंग्रो कॉरपोरेशन हो गया, आरफ हबीब हो, नहीं यार वो फौजी फर्टिलाइज़र है ही नहीं। अब दसों बंदा की करे थे। चलें जी आगे चलते हैं। फूड सेक्टर की बात करें तो प्रीमा बहरहाल अपर कैप हुआ और शहीर तेरह रुपये के ऊपर धक्के खा रहा है। फौजी फूड भी अब एक्स हो चुका है, अब इसके मामलात भी इधर उधर होने के वाले शुरू हो जाएंगे। आ, दी ऑर्गेनिक मीट भी चलें, एक्स बोनस हो गया है। ट्रीट कॉरपोरेशन में से निकले हैं अस्सी पैसे और यूनिटी फूड में से निकले हैं डेढ़ रुपया। देखिए यूनिटी फूड के हवाले से एक चीज़ याद रखिएगा, इस शेयर की आप हिस्ट्री पहले आप ज़रूर देख लीजिए। जब ये छः शेयर छियालीस रुपये था, मैंने फिर भी इसको कभी रिकमेंड नहीं किया। <clears throat> अब ये करीब ये छब्बीस रुपये पे चला जाएगा, मैं फिर भी इसको रिकमेंड नहीं करूँगा। आगे चलते हैं। <clears throat> देखिए हमारी किसी शेयर के साथ दुश्मनी नहीं है, लेकिन देखना सिर्फ ये होता है कि यार शेयर क्या है, बजाते खुद क्या है, क्या वो मार्केट का शेयर है। वॉल्यूम अच्छा लगता है इसके अंदर, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अगर आप ऐसे वॉल्यूम को संभाल सकते हैं तो ज़रूर आप इसमें गुजारिश है कि आप इसमें बाइंग फरमाइए, लेकिन अगर नहीं तो फिर इधर उधर ही रहें, कोई और देख लें यार, चार सौ कंपनीज हैं। ग्लास एंड सिरामिक्स की बात नहीं करेंगे। इंश्योरेंस में मार पड़ रही है, पड़ने दें जी इसको मार, आ, सारे नीचे हैं। <clears throat> इन्वेस्टमेंट बैंक्स की बात करें, एस्कोट आ गया साढ़े आठ रुपये के ऊपर, चलें मजीद नीचे आएगा तो फिर इसको देखेंगे। फर्स्ट नेशनल इक्विटीज़ को देखें तो सात रुपये पैंतीस पैसे पर मार खा रहा है। आज अगर सेक्टर वाइज देखें ना तो एक ज़रा थोड़ा सा फिर वापस जाना पड़ेगा। ऑटोमोबाइल असेंबलर थोड़ा बेहतर है, केबल्स केबल्स एंड गुड्स बेहतर हैं, सीमेंट सेक्टर बेहतर है तीन, और केमिकल सेक्टर भी फिफ्टी फिफ्टी है, बैंक्स भी ठीक हैं। इंजीनियरिंग को मार पड़ी है आज। फर्टिलाइज़र में कुछ ख़ास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं आ रही, हालांकि देखिए मार्केट के अंदर पड़े हैं दो सौ पॉइंट्स। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊं यार, हमारे उस्ताद साहब एक बात कहा करते हैं कि मैं अक्सर जब गुफ्तगू होती है ना इसकी इस मौजू के ऊपर, स्टॉक मार्केट के ऊपर, तो हम कहते थे जी उस्ताद जी ये मार्केट जब नीचे जा रही है तो वॉल्यूम तो है नहीं, तो वो कहते थे यार <clears throat> एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जिस वक्त आप सीढ़ियाँ या ऊपर से नीचे आ रहे हों उस वक्त आपको पावर की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जिस वक्त आप नीचे से ऊपर जा रहे हों उस वक्त आपको पावर की ज़रूरत होती है। हम कहते जी ये क्या, अब इसमें क्या जादू है? वो ये फरमाते हैं कि देखिए जिस वक्त मार्केट या शेयर नीचे से ऊपर जा रहा हो उस वक्त अगर उसको उसके अंदर वॉल्यूम नहीं है तो इसका मतलब ये है कि उसके अंदर पावर नहीं है, वो अपनी जगह पर स्टे नहीं कर पाएगा। लेकिन जब उसने गिरना है, नीचे की तरफ उसका डाउनफॉल हो, तो फिर चाहे वॉल्यूम ना भी लगे तो वो चीज़ कंसीडर नहीं होती। इसलिए आप भी ज़रा इस चीज़ को मद्देनज़र रखिएगा। आगे चलें जी, ग्लास एंड सिरामिक्स को छोड़ दें, इंश्योरेंस भी हो गया।
इन्वेस्टमेंट बैंक्स भी हो गए, लीजिंग शीजिंग भी छोड़ें। लेदर एंड टेनरीज की बात करें, सात रुपये फिर निकले हैं इसमें से। मिसलेनियस में तो आज सबको ही मार पड़ी है। सिद्दीक टिन प्लेट आ गया बारह रुपये के ऊपर, ठीक है। आगे चलें, मैक पैक में एक रुपये बासठ पैसे का इजाफा है। इकॉप एक्स बोनस हुआ, तैंतालीस पैसे निकले हैं, कोई बात नहीं। मुदारबस को छोड़ दें, कोई स्टडीज़ नहीं है। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन की बात करें तो मामलात जूं के तू ही चलते चले जा रहे हैं, पीपीएल के भी और ओजीडीसीएल के भी। आगे चलें, oil and gas marketing companies में हालात थोड़े से बेहतर हैं। पीएसओ एक्स डिविडेंड होने के बावजूद भी पाँच रुपये ऊपर, बहुत अच्छा है। पीएसओ क्या है? सोने की चिड़िया है, लेकिन वो क्या कहते हैं कि चलें छोड़ें, फिर वो कोई गैर पार्लिमानी ना हो जाए आजकल। <laughs> ये ना एयरपोर्ट पे रोक ले मुझे। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं जी। पेपर ऑन बोर्ड की बात करें, मेरिट का राइट आज एक रुपया मजीद ऊपर। अब ठीक है, देखिए अगर मेरिट का राइट जो है वो दो से तीन रुपए के दरमियान अगर सेल होता है तो ये किसकी अच्छी प्राइस होगी, आ, क्योंकि जिसने इसको ख़रीदना है उसने उसने मेरा ख्याल है शायद ये दो रुपये प्रीमियम पर है या ढाई रुपये प्रीमियम पर है, आ, मैं नहीं देख पाया, तो फिर भी पंद्रह रुपये का बनता है। तो इस वक्त बजाते खुद शेयर जो है वो साढ़े बारह रुपये पे धक्के खा रहा है, तो ज़रा समझा करें बात को। आगे चलें जी, फार्मास्यूटिकल में भी हालात बस ठीक ही हैं। सरल चला गया 132 पर। पावर जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, के इलेक्ट्रिक देखें, के इलेक्ट्रिक को आ, के की प्राइसेस में हुआ है इजाफा बिजली की, ठीक है ना। आगे आप लोग खुद समझदार हैं। अब ये देखें हबको के ऊपर दो का वॉल्यूम नज़र आ रहा है। अब बंदा, अब मैं क्या करूं, <laughs> कुछ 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 और मुंह से निकलने लगा कि बंदा जूता पकड़ ले, ठीक है ना, और बस शुरू हो जाए इन लोगों को। अब देखें ये हब हबको का जो वॉल्यूम है वो दो शो हो रहा है। अब यहाँ पे आप क्या कैलकुलेशंस करेंगे यार, हद हो जाती है वैसे। आगे चलें जी, आ, सितारा एनर्जी का कुछ समझ नहीं आ रही कहाँ पे क्लोज हुआ क्या नहीं हुआ। निशात पावर एक्स डिविडेंड होने के बाद चौबीस पैसे ऊपर है, अट्ठारह रुपये लगा दिए हैं, चलो अच्छी बात है। आगे है जी बाइको का भी चेंज का कुछ नहीं लिखा, क्या बना क्या नहीं। आ, साज नहीं यार, आज बस कुछ इधर ऐसे गुजारा करना पड़ेगा आपको, हालात कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। हम नेटवर्क ने सात रुपये लगा दिए हैं, चलो अच्छी बात है यार, हमने किसी से कहा था सात रुपये लगाए तो बेच देना। <laughs> <laughs> अगर उसने बेच दिया हुआ तो। अच्छा वॉल्यूम लगा है, साढ़े पाँच रुपये पे हमारी रिकमेंडेशन थी इसकी। अब यशी करें जिसके पास भी है। टेक्सटाइल कंपोजिट को भी छोड़ दें यार, कुछ ख़ास नहीं है। टोबैको नीचे है। आगे चलें जी, Pakistan national shipping corporation, PIA, PICT। यार PICT का रिजल्ट सुना बड़ा अच्छा आया, मैंने देखा नहीं है, सिर्फ सुना है। इंशाल्लाह तबीयत ठीक रही तो इसके ऊपर ज़रा थोड़ी सी बात करेंगे। देखिए जो अच्छे शेयर हैं उनको अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाइए, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कीजिए। और अभी फ़िलहाल हम किसी कोई और क्लाइंट नहीं ले रहे। हमारे अभी पिछले क्लाइंट्स जो हैं उनको भी <laughs> एक हफ्ता खूब बचाव को रगड़ा लगा है, मैं उनको टाइम नहीं दे पाया। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता सारे मामला ठीक हो जाएंगे। और अब कोशिश ये करें कि पोर्टफोलियो के अंदर वो क्या कहते हैं, भागते हुए शेयर को ना पकड़ें, आ, ऐसे शेयर्स को देखें जो स्टेबल हों, जिनको पैसा लगाने के बाद आपको जो है वो ये ना पूछना पड़े कि जी दस पैसे नीचे। हाँ वो मुझे यार एक बात याद आ गई, पिछले दिनों ही कि शायद किसी ने लिखा हुआ था, मुझसे पूछा था किसी ने उस दिन, मेरा ख्याल है हम नेटवर्क शायद छः रुपये समथिंग पे बंद हुआ था। तो उसने मेरा ख्याल है वो जिस साहब ने वो सवाल लिखा था ना, उन्होंने लिखा था कि जी मैंने छः रुपये अठारह पैसे पे पता नहीं खरीदा है हम नेटवर्क को, अब छः रुपये चौदह रुपये ऐसे पे बंद हुआ तो बताए मैं क्या करूं। यार हद हो जाती है, अल्लाह के बंदे, स्टॉक मार्केट आपके बस का काम नहीं है। स्टॉक मार्केट में यार चार पैसे शेयर नीचे गया तो आपके हाथ पांव फूल गए हैं, यहाँ तो आप थोड़ा सा कैलकुलेशन करके चले ना। और दूसरी चीज़ ये है कि बहुत सारे दोस्त अहबाब काम कर रहे हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, यार आपसे दस बदस्ता गुजारिश है कि कुछ ना कुछ तो सीख लें यार, कुछ ना कुछ तो सीख लें। किसी को इतना नहीं पता, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो काम करने वाले हैं जिनको इतना नहीं पता कि उनके पोर्टफोलियो के अंदर जो शेयर्स हैं उनके अंदर जब थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है तो उन्होंने उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है, उनको इतना नहीं पता कि उनकी एवरेज प्राइस उन्होंने कैसे निकालनी है। तो यार आप स्टॉक मार्केट में, मैं तो यकीन कीजिए, मैं आज एक बात आपको बताता चलूं, मैं बजाते खुद फॉरेक्स का भी काम करता रहा हूं, अब नहीं करता। मैं क्रिप्टो में भी काम करता रहा हूं, क्रिप्टो पे बहरहाल अभी भी मेरे बाइनेंस में और कैरेकन में जो है वो मेरे अकाउंट्स अभी भी एक्टिव हैं, लेकिन मैं काम नहीं कर रहा। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्त अब आप पूछते हैं यार बंदा क्या बताए यार लोगों को, जमा तफरीक के हवाले से हाथ इस कदर कमज़ोर है कि जिनको शेयर्स की एवरेज नहीं निकालनी आती वो क्रिप्टो में काम करने को और फॉरेक्स में काम करने को भागे फिर रहे हैं।
तो फिर ये पाकिस्तान के अंदर ये जो हर तीसरे दिन कोई ना कोई फाइनेंशियल स्कैंडल आया होता है ना, ये फिर ज़रूरी है यार, ये आएगा, हमारी जेबों से पैसे निकलेंगे, फिर हमें होश आएगी, हमारे साथ क्या हुआ, हाथ हो गया, फिर हम रोए पीटेंगे, एस ई सी पी और नैब के चक्कर चक्कर लगाएंगे। ना करें यार, खुदा का नाम है, कुछ थोड़ा सा सीख लें, कोई जमा तफरीक सीख लें, कोई अलिफ बे सीख लें स्टॉक मार्केट की। अब जब हम सीखने की बात करते हैं तो दोस्त अब आप शायद ये समझते हैं कि हम क्लाइंट इकट्ठे कर रहे हैं। आप हमारे पास ना आए यार, किसी के पास भी चले जाएं। अब बंदा क्या करे यार, वो क्या कहते हैं कि चलें बहरहाल सेहत वैसे ही इजाज़त नहीं दे रही, <laughs> गुस्सा नहीं करना। <laughs> नहीं, गुस्सा तो हम वैसे नहीं करते। अ, अब मैं भूल गया क्या कहने लगा था। चलें खैर अब छोड़ें, आगे चलते हैं और चार्ट को डिस्कस करते हैं। आ, देखिए ये हमने जो लाइनें शाइनें पक्की शक्की लगा के रखी हैं ना, हमारा ये ख्याल है कि मार्केट जब तक छियालीस हज़ार एक सौ तिरपन के ऊपर क्लोजिंग नहीं देती, सैंतालीस तक का कोई चक्कर नहीं है। और गुज़िश्ता अगर आप जायज़ा लें तो मार्केट ने छियालीस हज़ार एक सौ तिरपन को एग्जैक्टली टच करने के बाद मार्केट का डाउनफॉल हुआ और मार्केट ने दोबारा एक हज़ार पॉइंट निकाले, लेकिन दोबारा से फिर जो है वो मार्केट अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश कर रही है। देखिए मार्केट नीचे गई थी तकरीबन तैंतालीस हज़ार तक, ठीक है। अब ये बातें कुछ थोड़ी सी ज़रा आप आ, आपके गोसो कुछ गो, वो क्या कहते हैं जी, गोशो गुजार कर दूं। तैंतालीस हज़ार तक मार्केट गई, ठीक है। चलें इस वक्त आप इसको छियालीस हज़ार कंसीडर कर लें। तीन हज़ार पॉइंट्स मार्केट ने रिकवर किए हैं पॉइंट्स की सूरत में। kse 100 की बात हो रही है ना, मैं के एम आई थर्टी की बात कर रहा हूँ ना मैं ऑल शेयर्स की बात कर रहा हूँ। लेकिन यार आप अगर गौर फरमाएं तो क्या जो शेयर्स हैं उनमें तीन हज़ार पॉइंट्स की इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है आपको? मुझे तो नहीं नज़र आ रही, अगर आपको नज़र आ रही हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। अब ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाए? ये ऐसी सूरत हाल में वही किया जाए मेरे जो मेरे उस्ताद साहब फरमाते हैं, और वो ये है कि देखिए जिस वक्त मार्केट ऊपर की तरफ जा रही हो या शेयर की प्राइस ऊपर जा रही हो और उसके नीचे वॉल्यूम ना हो तो फिर उससे बचना चाहिए, ठीक है। और यही सूरत हाल इस वक्त मुझे मार्केट की लग रही। हो सकता है मेरी गलत फहमी हो, हो सकता है सिर्फ सॉफ्टवेयर की वजह से ही प्रॉब्लम हो, लेकिन जो इस वक्त इकोनॉमिकल सिचुएशन है, जो इस वक्त डॉलर की प्राइस है, जो इस वक्त आपके आईएमएफ के साथ मामलात हैं, जो इस वक्त कुछ साहिबान जो हैं वो इस्लामाबाद की तरफ रुख किए हुए हैं, कुछ इसके अलावा और भी काफ़ी चीज़ें हैं। ये सारी चीज़ों को अगर आप मिला कर फिर आप देखने की कोशिश करें तो फिर उसका मतलब ये निकलता है कि स्टॉक मार्केट में से प्रॉफिट टेकिंग फरमाई जाए, जहाँ पर अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है वो भी ले लें, जहाँ पे थोड़ा मिल रहा है वो भी ले लें। और अगर आपके कुछ शेयर्स ऐसे हैं जो चार, पाँच या सात या आठ परसेंट लॉस पर थे या दस परसेंट लॉस पर थे, अब वो आपका लॉस जहाँ जहाँ पर क्लियर होता जाए वहाँ वहाँ पर पोजीशन काटते जाइए और कैश हाथ में कर लें। ये चीज़ें आपको बड़ी सस्ती मिलने वाली हैं बाद। बस यार आज थक गया हूँ इतना, इतनी सी वीडियो से ही, और कुछ जो है वो बहुत सारी बातें करने वाली हैं जो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता करेंगे। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और ज़िंदगी को कोशिश करें कि ज़िंदगी की तरह जिएं। ज़िंदगी को ज़िंदगी की तरह जीने का जो मकसद है, जो मतलब है, वो ये है कि देखिए जिस तरह से कहा गया है उस तरह से कीजिए, जिस तरह से अहकामात दिए गए हैं उस तरह से कीजिए। इंशाल्लाह दूसरे जो चैनल है उस पर ज़्यादा मज़ीद तफसील से बात करेंगे जैसे ही तबीयत थोड़ी बेहतर होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।